दोस्तों, अगर आप एक प्रोफेशनल blog या website बनाने के बारे में सोच रहे हो तो आपने वर्डप्रेस का नाम तो सुना ही होगा। हाल ही में एक सर्वे से पता चला है दुनिया भर में जितने भी website है उनमें से 40% website सिर्फ वर्डप्रेस में बना हुआ है। आज के इस वीडियो में हम वर्डप्रेस के बारे में जानेंगे। आज हम जानेंगे वर्डप्रेस क्या है, वर्डप्रेस के क्या क्या बेनिफिट्स है, वर्डप्रेस काम कैसे करता है, वर्डप्रेस में क्या क्या फीचर्स है एंड प्रोफेशनल ब्लॉगर्स blogging के लिए वर्डप्रेस को ही क्यों चुनता है जबकि ब्लॉगर जैसे फ्री प्लेटफॉर्म अवेलेबल है। इन सभी टॉपिक्स के ऊपर आज हम बात करेंगे, सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, आपके बहुत काम आएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राजदीप मिश्रा और मैं आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल website Guide Hindi में, जहां पे आपको हर रोज website रिलेटेड कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के बाद साइड में जो बेल आइकॉन है उस पर क्लिक करके अगर आप ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल कर देते हो तो जब भी इस चैनल पे मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूंगा तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। दोस्तों, जब बात आता है एक प्रोफेशनल website डिजाइनिंग का, तो सबसे पहले हमारे दिमाग में जो सवाल आता है, क्या website डेवलप करने के लिए, क्या एक website बनाने के लिए web development and web designing सीखना जरूरी है? जी बिल्कुल भी नहीं। एक website बनाने के लिए, एक blog बनाने के लिए या फिर अपने blog या website से ऑनलाइन अर्निंग करने के लिए आपको web development and web designing सीखने का कोई जरूरत नहीं है। ऐसे बहुत सारे टूल्स हैं जो मिनटों के अंदर आपको एक प्रोफेशनल website या blog बना के दे सकता है और इसके लिए आपको वेब डिजाइनिंग एंड डेवलपमेंट सीखना भी नहीं पड़ेगा। ऐसा ही एक टूल है वर्डप्रेस। वर्डप्रेस एक open source content management system है जिसको शॉर्ट फॉर्म में CMS भी कहा जाता है। वर्डप्रेस का यूज करके आप अपने website में टेक्स्ट, इमेजेस, वीडियोस और भी कई प्रकार के फाइल्स को स्टोर कर सकते हो, मैनेज कर सकते हो एंड इंटरनेट पे पब्लिश भी कर सकते हो। अब इस सवाल आता है वर्डप्रेस blogging फील्ड में इतना ज्यादा पॉपुलर क्यों है? प्रोफेशनल ब्लॉगर्स blogging के लिए वर्डप्रेस को ही क्यों प्रेफर करते हैं जबकि बहुत सारे फ्री blogging प्लेटफॉर्म जैसे कि गूगल का ब्लॉगर और भी कई सारे अवेलेबल है। आखिर ऐसा क्या है वर्डप्रेस में? वैसे तो ब्लॉगर एंड वर्डप्रेस में बहुत सारे डिफरेंस है, बट जब बात आती है अर्निंग की, जब बात आती है अपने blog या website को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाने की, तो इसमें वर्डप्रेस एक कदम आगे रह जाता है। ब्लॉगर और वर्डप्रेस में क्या क्या डिफरेंस है, इसके ऊपर बने वीडियो का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे मिल जाएगा। आप उस लिंक पे क्लिक करके वीडियो को चेक कर सकते हो। तो वर्डप्रेस में आप प्लगइन्स का यूज कर सकते हो। हजारों प्लगइन्स बिल्कुल फ्री में अवेलेबल है जिनको आप फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो एंड एक्टिवेट कर सकते हो। ये प्लगइन्स असल में फीचर्स होते हैं। अलग अलग प्रकार के प्लगइन आपके website में अलग अलग प्रकार के फीचर्स ऐड कर सकते हैं। एसईओ के कुछ प्लगइन्स जैसे कि Yoast SEO, all in one SEO, Rank Math, ये सब प्लगइन्स आपके website के एसईओ को इंप्रूव करता है। एक website के लिए एसईओ बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एसईओ से ही आपका website ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंच सकता है और आपका ओवरऑल अर्निंग भी बढ़ता है। एसईओ क्या है, इसके ऊपर भी बने वीडियो का लिंक आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वैसे ही डिजाइनिंग के प्लगइन्स आते हैं, एडिटर्स आते हैं, सोशल शेयर के प्लगइन्स आते हैं और भी कई सारे। बट ब्लॉगर जैसे जितने भी फ्री blogging प्लेटफॉर्म है वहां पे आपको ये सुविधा नहीं मिल पाता है। जहां ब्लॉगर जैसे प्लेटफॉर्म में सक्सेस पाने के लिए आपको साल भर मेहनत करना पड़ सकता है, वहीं पे वर्डप्रेस में बना हुआ एक blog दो तीन महीनों के अंदर ही अच्छा खासा ट्रैफिक गेन करना शुरू कर देता है। उसमें दो तीन महीनों के अंदर ही अच्छा खासा अर्निंग भी आपका शुरू हो जाता है। इसीलिए वर्डप्रेस blogging फील्ड में इतना ज्यादा पॉपुलर है। ना सिर्फ blogging में बल्कि बड़े बड़े बिजनेस वेबसाइट्स भी आपको वर्डप्रेस में बने दिख जाएंगे। WordPress इजी टू यूज है, जहां पे कोडिंग का यूज करके एक प्रोफेशनल website बनाने के लिए महीनों लग जाते हैं, वहीं पे आप WordPress यूज करके बस 10 मिनट के अंदर एक प्रोफेशनल बिजनेस website, एक प्रोफेशनल blog बना सकते हो। WordPress tutorial for beginners के सीरीज में आगे आने वाले वीडियोस को देख के आप बड़े ही आसानी से WordPress का यूज सीख जाओगे। WordPress को अगर आप सीख लेते हो तो ना सिर्फ आप blogging से अर्निंग कर सकते हो, बल्कि फ्रीलांसिंग website में भी अपने क्लाइंट्स के लिए website बना के आप अर्निंग कर सकते हो। अभी बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या WordPress free है? जी हाँ, WordPress बिल्कुल फ्री है। आप बिल्कुल फ्री में WordPress को डाउनलोड कर सकते हो, पर WordPress को इंस्टॉल करने के लिए Hosting चाहिए। Hosting में ही आपके website के सारे डेटा स्टोर रहते हैं। Hosting क्या है, कितने प्रकार के Hosting होते हैं और क्या आपको Hosting बाय करना चाहिए, ये ऑलरेडी मैंने अपने प्रीवियस वीडियो में बताया है। फ्री Hosting कैसे आप बना सकते हो, फ्री डोमेन कैसे लिया जाता है, इसके ऊपर भी चैनल में वीडियो है। WordPress यूज करने के लिए आपको कभी भी कोई पैसा देना नहीं पड़ेगा, पर अगर आप Hosting बाय करते हो तो उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा। बेस्ट डोमेन एंड Hosting कैसे, कहां से सबसे चीपेस्ट प्राइस में मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ बाय कर सकते हो आप, इसके ऊपर भी चैनल में वीडियो है, अगर आप चेक करना चाहते हो लिंक्स आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। पर अगर आप एक स्टूडेंट हो, अपने कॉलेज के प्रोजेक्ट्स के लिए आप WordPress सीखना चाहते हो, कैसे एक website को बनाया जाता है अगर आप सीखना चाहते हो, तो आपको Hosting या डोमेन बाय करने का कोई जरूरत नहीं है। कैसे अपने कंप्यूटर को ही बिल्कुल फ्री में Hosting सर्वर बनाया जाता है, कहां से फ्री डोमेन लिया जाता है, इसके ऊपर ये वाला वीडियो मैंने बनाया है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अभी बहुत सारे लोगों का एक कंफ्यूजन है, WordPress.com and WordPress.org, इनमें से कौन से website का हम यूज करें? तो दोस्तों जवाब है WordPress.org। WordPress.org से डाउनलोड किया हुआ WordPress बिल्कुल फ्री है, इसमें आपको कभी भी कोई पैसा देना नहीं पड़ेगा, इसमें कोई लिमिटेशंस नहीं है। जबकि WordPress.com में भी आप बिल्कुल फ्री में एक website बना सकते हो, बट वहां पे आपको बहुत सारे लिमिटेशंस मिलेंगे। एंड अगर आप उनका प्रीमियम फीचर एक्सेस करना चाहते हो, सभी फीचर्स को एक्सेस करना चाहते हो, तो आपको पे करना पड़ेगा, पैसा देना पड़ेगा। दोस्तों जब आप अपने Hosting में WordPress को इंस्टॉल करते हो तो वहां पे WordPress.org के WordPress को ही इंस्टॉल किया जाता है। तो website है WordPress.org। अगर आप डोमेन एंड Hosting का खर्चा अभी अफोर्ड नहीं करना चाहते हो तो आप WordPress.com का यूज कर सकते हो, वहां से आप blogging को सीख सकते हो। बट ऐसे में मैं आपको सजेस्ट करूंगा WordPress.com के जगह पे आप गूगल के ब्लॉगर प्लेटफॉर्म को यूज करें, वहां पे भी आपको free subdomain and free hosting मिल जाता है एंड आप बड़े ही आसानी से एक blog या website बना के उसको इंटरनेट पे पब्लिश भी कर सकते हो। WordPress.com और ब्लॉगर के कई सारे लिमिटेशंस है, बट WordPress.org में कोई लिमिटेशंस नहीं है। यहाँ से आप WordPress को डाउनलोड करके इंस्टॉल करके बड़े ही आसानी से एक बेहतरीन blog या website बना सकते हो।
आज आपने जाना वर्डप्रेस क्या है, नेक्स्ट वीडियो में आप जानेंगे blogging क्या है। नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन अपने फोन एंड ईमेल में पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पे क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को एनेबल करें। This is a new channel और ये चैनल तभी ग्रो करेगा जब आप सब मिलके सपोर्ट करोगे। So please support this channel, please support this video. आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे और भी वीडियोस बनाने में। Thank you for watching this video.